नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, 26/11 एक ऐसा खौफनाक दिन है, एक ऐसी खौफनाक तारीख है जिसको हम कभी नहीं भूल सकते। इस दिन मुंबई के ताज पैलेस होटल पर और साथ में कुछ और जगहों पर भी बॉम्बे में टेररिस्ट हमले हुए थे, आतंकी हमले हुए थे, जिसमें बहुत सारे सिविलियंस और ना जाने कितने पुलिसकर्मियों की मृत्यु हो गई थी, वो शहीद हो गए थे। ऐसे में भारत और यूएसए के द्वारा एक जॉइंट प्रपोजल जाता है यूएनएससी में, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, ताकि 26/11 के mastermind को terrorist designation दिया जा सके यूएनएससी का। उस व्यक्ति को China सेव करता है, जैसा कि मैंने आपको थंबनेल में भी आपको दिख ही रहा है, China saves 26/11 mastermind from UNSC terrorist designation. क्यों ऐसा China कर रहा है, क्या है न्यूज़, आइए जानने का प्रयास करते हैं। China blocks listing of Lashkar commander Sajid Mir at UNSC. ये जो mastermind है उसका नाम है Sajid Mir. China blocks proposal at UN to blacklist Pak based 26/11 Lashkar handler, Lashkar का हैंडलर है ये। China save 26/11 mastermind Sajid Mir from UNSC terrorist designation. आज के सेशन में यूएनएससी का terrorist designation क्या है इसके बारे में बात करेंगे, कौन है sajid mir ये जानेंगे, और China ने ऐसा कब कब किया है, इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले न्यूज़ देख लेते हैं। तो ये तीसरी बार है पिछले तीन महीनों में कि China ने ब्लॉक किया है एक जॉइंट India US का प्रपोजल, जहां पर वो अटेम्प्ट कर रहे थे पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट को un security council 1267 की लिस्ट में डालने का। क्या है ये लिस्ट, इसके बारे में हम बात करेंगे। Placing a hold on the proposal, China ने इस प्रपोजल पे होल्ड लगा दिया है, एक तरह से कहते हैं वीटो लगा दिया है, to add Lashkar e Taiba commander Sajid Mir, उसको इसमें ऐड नहीं होने दिया है फिलहाल, ऐसा China कर चुका है, जो कि वांटेड है 26/11 मुंबई टेरर अटैक्स में, और साथ साथ मुंबई के अलावा US और डेनमार्क के भी कुछ अटैक्स में ये वांटेड टेररिस्ट है। और ये मूव कब आया? ये मूव आया थर्सडे को न्यूयॉर्क में, जब प्राइम मिनिस्टर मोदी और प्रेसिडेंट जी जिनपिंग, China के जो प्रेसिडेंट हैं, वो समरकंद में एससीओ की मीटिंग में थे, और वहाँ पर ये रीअफर्म, रीअश्योर किया जा रहा था by all the members collectively that there has to be like a stand and there has to be like strict action taken against the terrorist activities या terrorist जो मतलब एक्टिविटीज़ होती हैं, टेररिज्म है इस पूरे एरिया में, उसको कॉम्बैट करने के लिए सभी को स्ट्रॉन्गर कंसोलिडेटेड एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो एक तरफ ये डिसीजन हो रहा है, एक तरफ ये कहा जा रहा है, और दूसरी तरफ ऐसे प्रपोजल को ब्लॉक किया जा रहा है China के द्वारा। इस संबंध में भारत ने कड़ा रुख अपनाया है, वो बात करते हैं। पहले sajid mir के बारे में समझ लेते हैं, जान लेते हैं कौन है। तो मीर जो है वो भारत का एक मोस्ट वांटेड टेररिस्ट है और इसके ऊपर यूएसडी 5 मिलियन का इनाम भी है।
पाँच मिलियन डॉलर का इनाम है इसके ऊपर। इसके 26/11 के मुंबई टेरर अटैक्स में इसका जो रोल है उसके, उसको लेकर इसको पकड़ा जाएगा तब, ठीक है। ये आता है Pakistan-based LeT terrorist category से, मतलब ये उस ग्रुप का हिस्सा है, lashkar e taiba का हिस्सा है। इस साल जून में ही इसको 15 साल से ऊपर की सज़ा हुई है टेररिस्ट, टेरर फाइनेंसिंग में। Now this is very very important. जून में 15 साल की सज़ा सुनाई गई है टेरर फाइनेंसिंग केस में by anti terrorism court in Pakistan. Pakistan के एंटी टेररिज्म कोर्ट के द्वारा वो पाकिस्तान जो फिलहाल एफ ए टी एफ, जो कि एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, उसकी ग्रे लिस्ट से एग्जिट करने का प्रयास कर रही है, कोशिश कर रही है। एफ ए टी एफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? It is based in Paris. ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इससे हम पाकिस्तान की मैनिपुलेशन भी देखेंगे, पाकिस्तान ने कैसे मैनिपुलेट किया है। बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं pathfinder टेलीग्राम चैनल पर और इस टेलीग्राम चैनल पर for all my class details, updates and schedules. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लासेस के लिए, plus and special classes. Plus course मेरा शुरू हो रहा है 22 सितंबर से शाम 6 बजे। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। Why Unacademy? Because Unacademy gives you widest choice of educators, flexibility to change your courses, unlimited views on lectures, live mentorship, इस तरह के बहुत सारे benefits along with the result that we are producing year after year. चलिए अब पाकिस्तान की मैनिपुलेशन देख लेते हैं। अभी हमने देखा कि जून में 15 साल से ज़्यादा की सज़ा सुनाई गई है sajid mir को, और पाकिस्तान में पास्ट में कहा था कि वो तो मर चुका है। पाकिस्तान अथॉरिटीज़ ने क्लेम किया कि मीर हैड डाइड, लेकिन जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो इस चीज़ से कन्विंस नहीं थी और उन्होंने बार बार उससे प्रूफ मांगा कि प्रूफ दीजिए उसकी मृत्यु का। अब ये बहुत एक मेजर स्टिकिंग पॉइंट बन गया, इशू बना जब एफ ए टी एफ के असेसमेंट में पाकिस्तान की जो प्रोग्रेस है उस पर एक्शन लिया गया। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए पाकिस्तान चाह रहा है कि इस तरह के लोगों को, अ, यू नो क्रिमिनल घोषित किया जाए, जो केस चला भी मीर पर। नाउ मीर कौन है? मीर एक सीनियर मेंबर है पाकिस्तान बेस्ड lashkar e taiba का, और ये वांटेड है नवंबर दो हज़ार अठारह, दो हज़ार आठ टेररिस्ट अटैक्स इन मुंबई पर, जो हम बात कर चुके हैं जिसके बारे में। भारत के रिस्पॉन्स की, जैसे कि मैं आपको बता रही थी, भारत ने हमेशा से इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया है, पास्ट में भी क्रिटिसाइज़ किया, और भारत ने ये कहा है कि China हैज़ डबल स्टैंडर्ड्स या टू फेज्ड एक तरह से रिएक्शन होता है, डबल फेसेड रिएक्शन होता है जब भी टेररिज्म की बात आती है, और वो टेररिज्म अगर पाकिस्तान से कहीं से कहीं कनेक्टेड है तो। Terrorism for consistently stopping the listing of Pakistan based terrorist on U-, UNSC 1267. Now what is UNSC 1267, इसके बारे में अभी मैं आपको अगली स्लाइड्स में बताने वाली हूँ। डिस्पाइट द फैक्ट कि जिन ग्रुप से लोग आते हैं ना, ये टेररिस्ट जिनको ब्लॉक करने की बात की जाती है, इनको लिस्ट में डालने की बात की जाती है, वो ग्रुप्स ऑलरेडी लिस्टेड हैं सालों से। उसके बाद भी China क्या करता है, China डबल स्टैंडर्ड और डबल फेज रिएक्शन देता है और रोक देता है ऐसा करने से। नाउ एक और आयरॉनिकल चीज़ क्या आई है कि एससीओ की मीटिंग में रिसेंटली प्रेसिडेंट जी ने अपने एड्रेस में कहा है कि भाई अब ये बहुत ज़रूरी है कि हम एक कंसर्टेड एक्शन ले टेररिज्म पे, सारे के सारे आठ देश जो हैं एससीओ के मिलकर। SCO it consist of India, Pakistan, China, Russia and other four Central Asian countries, Eurasian group है एक तरह से ये, ठीक है। नाउ China ऐसा पहली बार किया China ने? नहीं, China ऐसा बार बार कर चुका है। रिसेंटली पिछले महीने ही China ने फिर एक प्रपोजल गया था China US और India की तरफ से यूएन में blacklist करने के लिए अब्दुल रऊफ अजहर को। अब्दुल रऊफ अजहर कौन है? अब्दुल रऊफ अजहर हैं जैश ए मोहम्मद का जो चीफ है मसूद अजहर, उसका भाई, और ये एक सीनियर लीडर है पाकिस्तान बेस्ड जैश ए मोहम्मद का, ठीक है। इस पर भी सैंक्शन लगाने की बात हो रही थी, इसको भी होल्ड कर दिया, इस प्रपोजल को भी होल्ड कर दिया China ने। अब्दुल रऊफ अजहर 1974 में पाकिस्तान में जन्मा और इस पर सैंक्शन लगा चुका है US दिसंबर 2010 में। यूएन में सैंक्शन लगाने की बात इसके लिए प्रपोजल आया था जिसको China ने ब्लॉक कर दिया, ठीक है। नाउ China हमेशा से ही एक तरह से ऑल वेदर फ्रेंड रहा है पाकिस्तान का और repeatedly repeatedly has repeatedly put holds on listings of blacklist Pakistan based terrorist. जब भी ऐसा blacklist करने की बात आई है पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट को, China ने हमेशा उसको ब्लॉक किया, उसको हमेशा होल्ड पर डाल दिया under the sanction committee of the UN Security Council. Now एक तो हुआ अब्दुल रऊफ अजहर, इसके अलावा जून में ही China ने एक और होल्ड पर डाल दिया था एक और प्रपोजल को, जो कि अगेन एक जॉइंट प्रपोजल था India और US का, to list Pakistan based terrorist Abdul Rahman Makki. Makki को भी डालना था इस सैंक्शन में, जिस पर अगेन China ने क्या किया, होल्ड डाल दिया प्रपोजल पे। बारह सौ सड़सठ Al Qaeda sanction committee of UN Security Council. चलिए, तो ऐसा पहली बार नहीं कर रहा है China, पहले भी कर चुका है दो केसेस में इसी साल तीन महीने में। नाउ समझ लेते हैं बारह सड़सठ कमेटी क्या है यूएनएस की। 1267, तो ये पहली बार सेटअप की गई थी 1999 में। इसका उद्देश्य क्या था और स्ट्रेंथन कब हुई है? 2001 के सितंबर अटैक के बाद ये स्ट्रेंथन हो गई। It is now known as the Daesh and Al Qaeda sanction committee, इस नाम से भी जानी जाती है ये। इसमें सारे परमानेंट और नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं यूएनएससी के, which are 15 in numbers, 5 permanent, 10 non permanent. 1267 list of terrorist is a global list, ये एक वैश्विक लिस्ट है विद यूएनएससी स्टैम्प। इस पे यूएनएससी की स्टैम्प है, मतलब वैश्विक स्तर पे वो व्यक्ति टेररिस्ट हो जाएगा घोषित। It is full of Pakistani nationals and residents. It is one of the most important and active UN subsidiary body. बहुत इंपॉर्टेंट और एक्टिव यूएन की सब्सिडरी बॉडी है जो काम कर रही है to combat terrorism, particularly in relation to Al Qaeda and the Islamic State group ISA.
आईएस और अलकायदा से मेजरली जो इस तरह के टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उनको कंट्रोल करने में, टेररिज्म को कॉम्बैट करने के लिए काम करती है। इस लिस्ट में जो नाम आता है वो ग्लोबल टेररिस्ट घोषित हो जाते हैं, ठीक है। ये डिस्कस करती है यूएन के सभी एफर्ट्स को जो लिमिट करते हैं इस तरह के टेररिस्ट के मूवमेंट को, मतलब इनका आवाजाही पर भी रोक लगती है, specially those related to travel bans, freezing of assets and arm embargoes for the terrorism. जो भी आर्म्स एमिनेशन इनको चाहिए होते हैं, इनकी जो एसेट्स हैं उनको फ्रीज करने के लिए, इस तरह की चीज़ों को भी डिस्कस करती है। India ने तीन अटेम्प्ट ऐसे किए हैं पिछले दस सालों में, in 2009, 2016 and 2017 to list Jaish e Mohammed chief as global terrorist. Bharat बार बार ये एफर्ट डाल रहा है कि जैश ए मोहम्मद का जो चीफ है उसको ग्लोबल टेररिस्ट घोषित किया जाए, लेकिन China हर बार इन अटेम्प्ट्स को ब्लॉक कर देता है, being the closest friend of Islamabad. चलिए यूएनएससी के बारे में देख लेते हैं। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इसको स्टैब्लिश किया गया था 1945 में। It is one of the six principal organs of UN. UN के छह प्रिंसिपल ऑर्गन्स में से बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है ये। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क सिटी में है इसका। इसके सभी जो मेंबर, जो भी यूएन के मेंबर्स हैं वो अग्री करते हैं to accept and carry out decisions. जो भी डिसीजन लिए जाएंगे यूएनएससी में सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा, उनको एक्सेप्ट करना, उनको कैरी आउट करने का सभी ने अग्री किया हुआ है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं जो बाकी मेंबर ऑर्गन्स हैं यूएन के, सिक्स ऑर्गन्स है ना, तो एक अपार्ट फ्रॉम सिक्योरिटी काउंसिल जो बाकी ऑर्गन्स हैं यूएन के वो रिकमेंडेशंस देते हैं मेंबर्स को, मेंबर स्टेट्स को, लेकिन सिक्योरिटी काउंसिल के पास पावर है टू टेक या make decisions. Security council decisions ले सकता है जो सभी मेंबर्स को, members are then obligated to implement under the charter. उन सभी को इनको इंप्लीमेंट करना ज़रूरी हो जाता है under the UN charter. Membership की बात करें तो UNSC is composed of 15 members, पांच परमानेंट हैं, दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं। परमानेंट मेंबर्स कौन कौन से हैं? Permanent members of UN Security Council are the five states which the UN Charter of 1945 grants a permanent seat, जिनको परमानेंट सीट दी गई है United Security United Nation Security Council में, China, France, Russia, UK and United States. ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो कंट्रीज थी ना उसकी वजह से ऐसा है। नाउ हर साल जनरल असेंबली इलेक्ट करती है पांच नॉन परमानेंट मेंबर्स को out of the ten in total for two years term, जिसमें भारत को भी 2021 में नॉन परमानेंट मेंबर की सीट मिली हुई है फिलहाल 2022 तक, दो साल के लिए, ठीक है। दस non permanent seats are distributed on the regional basis as follows. जो दस सीट्स हैं उनको across the globe regional basis पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया। कैसे? पांच आते हैं अफ्रीकन और एशियन स्टेट से, टोटल फाइव होंगे एशिया और अफ्रीका से, एक आएंगे for the Eastern European states, two from the Latin America and Caribbean states, two for Western European and other states. This is the distribution of the ten members, non permanent members. Now very very important, China bar bar block कर देता है। ब्लॉक कैसे करा है? Because the permanent members, the five members which are the permanent members have a veto power, a special power जो किसी भी डिसीजन को पलट सकती है। This is what China is using again and again against the Pakistan terrorist.
In favour of Pakistan terrorist actually against UN and India and US proposals. ठीक है, It has been the exclusive domain of P5 members, permanent 5 members, which has been questioned by a lot of members. इसको बार-बार क्वेश्चन किया जाता है कि विश्व 1945 से 2022 तक बहुत बदल गया है। अब पांच मेंबर्स के पास ही सारे सैंक्शन, सारे अधिकार नहीं होने चाहिए। इसको लेकर बहुत बार डिबेट हुई है और रिफॉर्म्स की बात भी की जाती है इसको लेकर। बहुत सारी कंट्रीज़ ने इस क्वेश्चन मार्क लगाए हैं on the existence of veto कि ऐसा क्यों वीटो होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यूएनएससी परमानेंट सीट के लिए China ने भारत को बैक नहीं किया, वीटो लगा दिया। तो ये वीटो को लेकर काफ़ी बार क्वेश्चन भी किया गया है from different different countries, which is contrary to the democratic principle. जहाँ ये, क्योंकि क्या है, वीटो जो इस तरह की आ रही है और पांच रा-, पांच देशों के पास, पांच राष्ट्रों के पास ये अधिकार है वीटो करने का, पूरे विश्व की समस्याओं को लेकर अगर आता है कोई, तो ऐसे में ये पांचों किसी भी चीज़ पर वीटो कर सकते हैं। जैसे China समय समय पर वीटो कर रहा है, है ना, पाकिस्तानी टेररिस्ट पर सैंक्शन लगाने के केस में। तो ऐसे में ये तो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है ही नहीं, ये लोकतंत्र के विरोध में है, कॉन्ट्ररी है उसके। तो इसको लेकर क्वेश्चन काफ़ी किया जाता है, रिफॉर्म्स की बात भी यहाँ पर चल रही है। आपका क्या कहना है, आप क्या सोचते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्यों China ऐसा कर रहा है और क्या China को ऐसा करना चाहिए, मतलब व्हाट इज़ द नीड। जहाँ एक तरफ आप जो बाकी फोरम्स हैं, एससीओ के फोरम पर आप कहते हो कि नहीं हमें टेररिज्म को कॉम्बैट करना है, सभी को साथ आकर करना है, वहीं दूसरी तरफ आप बड़े-बड़े टेररिस्ट जो खतरनाक टेररिस्ट हैं उन पर सैंक्शन नहीं लगने दे रहे हो। तो this is being two faced, this is being double standard. ठीक है, चलिए Unacademy का Subscription लेने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है दोस्तों, NDLIVE10। आप बेस्ट डिस्काउंट जो भी अवेलेबल है आपको मिल जाएगा यहाँ पर। किसी भी Subscription के लिए आप ये कोड यूज़ कर सकते हैं to avail 10% discount. Now batches हमारे शुरू हो गए हैं 15 सितंबर से 2023-2024 के लिए, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। Test Series शुरू हो गई 2023 के लिए 11 सितंबर से, जहां पर आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे, फीडबैक, इवैल्यूएशन, 30 से ज़्यादा टेस्ट होंगे यहाँ पर, आपके मॉडल आंसर्स मिल जाएंगे एटसेट्रा। आइकॉनिक Subscription का सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट है आपको फिजिकल, फिजिकल नोट्स मिलते हैं, 20 GS बुक्स मिलती हैं आपको, प्लस में आपको ये ऑनलाइन platform पर मिलते हैं, मतलब सॉफ्ट कॉपी मिलती है। आइकॉनिक में you get the physical notes. इसके अलावा chat based doubt solution, daily answer writing, live mentorship, ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स आपको यहाँ पर मिलते ही हैं। डाउट दरबार की डेट्स ये हैं, इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है। These are the subject that you can go and resolve your doubts from. Timings यहाँ दी हुई हैं। कॉम्बैट हर संडे होता है, एनरोल कर लीजिए। This I have discussed with you, that's it from my side. Thank you so much. Like, share and subscribe to the channel अगर आप पहली बार आए हैं। Do not forget to write NDLIVE10 in the comment section अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो। ज़रूर मुझे बताइएगा China के स्टैंड को लेकर आप क्या सोचते हैं। Thank you so much.